बिस्मिल्लाहिर्राह्मानिर्राहीम बीए इंगलिश के जो है वो पेपर एपरिल के अंदर स्टार्ट होने वाले हैं उस हवाले से जो है मैं कुछ टिप्स आपको दूँगा कि अपने किस तरीके से त्यारी करनी है अब पहला काम आप लोगोंने ये करना है कि जो पोइम्स है शौर्ट स्टोरीज है एसेज है मौडर्र एसेज और नॉवल इनके जो सेंट्रल थीम है वो आप निकाल के उनको तियार करें पहला जो काम आपने करना है टैन पोइम्स आप ले ले और उसमें जो सेंट्रल थीम है समरीज है वो आप तियार करें शौर्ट स्टोरी पहली जो है वो आप आठ उसकी समरीज तियार करें पहला काम आपने यह तक करना है जो स्टार्ट पे है उसकी आपने समरी जो है वो तियार करना है पहला काम आपने यह तक करना है जब आप सेंट्रल आइडियाज सेंट्रल थीम समरीज वगेरा कर लेंगे तो और आपको पता चल जाएगा कि इस के अंदर क्या चीज़ आप जो भी चीज आपको आएगी वो आपको समरी से रिलेट पे आएगी क्योंकि summary के अंदर आप overall उने सारी चीज़ें को जान जाएंगे अब जो भी आना है उसके अंदर आपको कुछ ना कुछ ही passage की सूरत में आपको पास वो material होगा अगर वो कोई भी question आपसे पूछता है तो passage की सूरत में होगा उसको फिर आपने थोड़ा expand करना है पहला ये काम आपने करना है अब करना कैसे है अपने जो poems है वो सारे के सारी एक जहां पर कठी कर लें उनके जो central ideas हैं सारे एक जहां पर कठे कर लें Mr. Chips के लिए जो summary है वो अलाग कर लें short stories के लिए अलाग कर लें आपके जो place हैं पहले दो कर लें और उसके बाद फिर आप fourth को भी अप इसके साथ शामिल कर लें पहले जो है आपने त्यारी करनी है पास होने के लिए और उसके बाद फिर आपने अपने आपको square करने के लिए अपनी त्यारी को बढ़ाते चले जाना है यह है आपका तरीका a paper के लिए आपका यह तरीका है यह paper के लिए अच्छा अब self writing यह एक issue आ रहा है students को self writing का लिखना चाहते हैं अब वो कहते हैं कि हम कैसे लिखें लिखना चाहते हैं कहते हैं कैसे लिखें अब आपका जो b paper है और जो a b कह लें कुछ वो self writing के पर depend करता है self writing अब students के यह भी problem आ रहा है कि self writing किस तरह हम करें तो मैं अब आपको बताता हूँ self writing आपने कैसे increase करनी है self writing किस तरह के से आपने करनी है पहला जो काम आपने करना है उसके लिए वो यह करना है कि मैंने 50 uses of usage of English के notes upload किये हुए है वो आप उसको download कर लें अब वो उसके अंदर बहुत सारी आपकी grammar cover हो जाएगी उसको एक मरतबा आप समझ लें एक मरतबा उसको आप समझ लें जो 50 usage of English मैंने upload किये हैं उसको एक मरतबा अच्छे तरीके से समझ लें अब लिखने वाला काम जो है वो शुरू करें कैसे लिखना है आपने आपने कोशिश करनी है कि आपने present indefinite tense के अंदर रहके जो है वो आपनी बात करनी है use of present indefinite tense में और use of is MR में फिर आपने जो है possession के लिए has have का इस्तमार करके इन के अंदर आपने रहके जो है वो अपनी बात को complete करनी है कुछ अपनी vocabulary जो है वो आपनी बढ़ाएं जब आप चीजों को त्यार कर रहे हैं vocabulary को समझें और vocabulary को थोड़ा थोड़ा आप अपनी बढ़ाएं अच्छा अब अगला काम ये करें कि जब आप summary को पढ़ते हैं जब आप summary को पढ़ें अच्छा ये एक और बात आपकी ये जो books हैं इनकी उर्दू translation भी आपको मिल जाएगी उर्दू translation भी इसी इनी books के अंदर होती है अब पहला काम आप ये कर लें कि सब की आप उर्दू पढ़ लें तेज तरीन तरीके कार जो है वो उसको त्यार करने का जो मैंने आपको syllabus बताया इनकी आप उर्दू पहले पढ़ लें जब आपने उर्दू पढ़ ली आपको समझ आजेगी किस किंदर है क्या अब अगला काम आता है लिखने का तो अब आप लिखने का काम शुरू कर दें जब आपने एक point पढ़ी उर्दू में पढ़ी short story को उर्दू में आपने पढ़ लिया overall आपके जहिन में एक sketch सा बैठ जाता है अब कोई भी चीज है उसको आप तीन हिस्सों में divide कर दें उसकी opening लें उसका middle लें और उसके बाद उसकी ending यह तीन हिस्सों के अंदर आपने divide करना है उसकी opening, middle और उसकी ending अच्छा यह चीज हो गई फिर आपने उस चीज का आपने देखना जो चीज आपने पड़ी है उसके आपने good पहलू देखने है कि कौन से चीजे हैं जो आपको attract का रही है उसकी तरफ कौन से चीज आपको जो है बहुत अच्छी लगी है कौन से चीज ने आपको attract की है ठीक हो गया अब फिर आपने यह देखना है कि कौन से ऐसी चीज है जो आपको पसांद नहीं आई उसके अंदर से जो आपको पसांद नहीं आई और उसके बाद फिर उसके बैड पहलो ठीक है यह यह है अब जब आप लिखने लगें अब मैंने आपको बता है कि साड़ा टैंसिस का अपने इस्तमाल करने प्रेजन्ट इंडेफिनिक टैंस में रहें यूज ओफिस अमार में रहें अच्छा यह चीज से पहले भी आप एक चीज कर सकते हैं वो यह है कि आप अपनी अपनी इंट्रोड़क्शन पर लिखें जिससरा आप कहता है कि इंट्रोड्यूस यूरसेल्फ इंट्रोड्यूस यूरसेल्फ उसके उपर आप लिखें आप बताएं अपने बारे में बताएं अपने वालदयान के मतलिख बताएं अपने बहर भाईयों के मतलिख बताएं आप अपने एजुकेशन के मतलिख बताएं आप अपने होबीस के मतलिख बताएं आप अपने जॉब के मतलिख बताएं बिजनस के मतलिख बताएं आप अपने एम जो है आपका उसके बारे में बताएं यह चीजें जो है इसको आप एक मर्तबा लिखें जब आप लिखेंगे तो आपके लिखने के अंदर फलो आ जाएगा स्टार्ट हो जाएगा शुरू जब स्टार्ट हो जाएगा लिखने का काम शुरू हो जाएगा तो फिर काम आपका बढ़ता चला जाएगा फिर दूसरी मैंने आपको ये बात बताई कि आप उर्दू पढ़ें उर्दू पढ़के आपके जहन में जो चीजें बिठाएं उनको उसकी opening, middle और उसकी ending त्यार का लें उसके good पहलू और बुरे पहलू जहन में बिठाते हुए आप उनके उपर लिखें एक डेड़ सफे पे लिखें एक डेड़ सफा फिर दो सफे पे जब आप इस तरीके से start लेंगे तो आपको लिखने का तरीका भी आता चरा जाएगा फिर आप देखें जब आप एक short story पे आप जब आपने लिखा फिर आप यूं कहलें कि उसका जो summary ना theme है उसी को आप लिख दें फिर आप देखें writer ने जो है किस तरीके से लिखा हुए तो जब आप उसको लिखा है उसके अंदर फिर आप देखेंगे हां यहां मुझे नहीं समझ आ रही थी यहां इस तरीके से लिखा है यहां इसके जो है इस तरीके से इसने sentences का इस्तमाल की है जो मुझसे sentences नहीं बन पा रहे थे जब एक मरतबा लिख के आप writer को चेक करेंगे तो काफी हद तक आप को अपनी गलतिया नजर आएंगे जब आप second level पर जाएंगे फिर आप देखेंगे यह गलतिया जो नहीं मूव होना चुरू हो जाएंगी आप improvement की तरफ आना शुरू हो जाएंगे यह एक काम है दूसरा अब यह काम करें कि इसको पढ़ें भी जो English का आपके पास material है जिससरा passages है आपको उसकी प्रैसी लिखनी है उसके अंदर से आपको short answer question डूंडने है अब वो passages 15 से 20 passages पढ़ें जब आप देखेंगे passages पढ़ेंगे तो आपको problem होगी आपको समझ नहीं आएगी तो जिसकी नहीं समझ आ रही आप जो है उसके निचे line लगाके उसका माइनी उपर लिखें और mobile dictionary का इस्तमाल करें जो दूसरी book वाली dictionary है उसके बज़ाए mobile dictionary का इस्तमाल करें और जहां अगर आपको problem हो रहा है आप उसका pronunciation भी जो है वो समझे mobile dictionary जो है जल्दी जो है उसको trace का लेगी जिस आप लिखेंगे वो फोरी तोर पर trace का लेगी mobile dictionary का इस्तमाल करें और वो जो passages हैं आपके जो जिससे आपने presses बनानी है और short answer question निकालनी है जब आप 15 से 20 पढ़ेंगे आप देखेंगे आपको काफी हद तक समझाना शुरू हो अच्छा ये लिखने का जब मरहला आपका set होगा तो यहीं से आपकी आगे spoken का काम शुरू हो जाएगा अब देखें लिखते हैं आप सोच के लिखते हैं जब लिखने की आपकी practice हो जाएगी आपको लिखना आ जाएगा तो फिर आप mind में लिखेंगे mind में mind में लिखेंगे लेकिन उसके अंदर sharpness आ जाती है अब tenses के लिए मैंने तीन हिस्सों के अंदर जो आप चीजें वो बताई हुई हैं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा helpful थाबत होंगे अगर आप उनको देख लेते हैं जो मैंने charts बनाई हुए हैं टेबल बनाई हुए हैं उनसे आपको बहुत ज़्यादा help हो जाएगी लिखने में भी और बोलने के अंदर भी ये कुछ चीजें हैं उसके बाद फिर मैंने आपको बताया था के एसे लिखने का तरीका YouTube चैनल के अंदर मेरे ये बी ए के अंदर कुछ नोट्स पड़े हुए हैं वहां से भी जाके आप इस्तफ़ादा कर सकते हैं detail के अंदर आपको मिल जाएंगी ऐसे लिखने का तरीका ऐसे कैसे लिखते हैं presses कैसे लिखते हैं reference to the context को कैसे हम लिखते हैं ये चीज़ें आप वहां से भी आपको मिल जाएंगी लेकिन थोड़ा सा मैं बताये देता हूं कि अगर आपने ऐसे लिखना है ऐसे मैंने आप लो काइदे आजम के उपर दूसरा अलामा इकबाल के उपर अब आप देखें काइदे आजम के उपर जो है परसनेलिटी के लिए भी आपका निकलेगा माई लीडर इन हिस्ट्री उसमें भी आपका चलेगा और पोईट के पॉइंट ओविव से देखेंगे दुपर अलामा इकबाल का आजएगा फिर मैंने आपको बताया था कि आपको एक ऐसे तियार करें माई बेस्ट फ्रेंड अब ये माई बेस्ट फ्रेंड जो है मैट्रक से हम करते आते हैं लेकिन इस लेवल पर आके आपने आउट लाइन्स निकालनी है दस पंदरा आउट लाइन्स निकालनी है और उनके उपर रहके फिर आपने लिखने मैंने आपको बताया था काईद आजम अलाम इकबाल माई बेस्ट फ्रेंड रोड एक्सिडेंट अ विजट टू हिस्टोरिकल प्लेस ये पांच मजबून अच्छे तरीके से त्यार कर लें पहले काईद आजम का दूसरा लाम इकबाल का तीसरा माई बेस्ट फ्रेंड चोथे नमबर पे रोड एक्सिडेंट और पांचवे नमबर पे विजट टू हिस्टोरिकल प्लेस पहले इनको अच्छे तरीके से त्यार करें उसके बाद फिर मज़ीद इसके अंदर से पांच पांच ओजें तो फिर आप अगला अपना एक ऐसे लें अपने जो है अपने इशूस जो है मुलक के उनके उपर आजें लेक्ट्री सीटी जो है एनर्जी क्राइसिस जो है इसके उपर आजाएगा आपका कोरॉप्षन पर आ जाएगा ये फिर लेकिन पहले पांच आपने इनको त्यार करना है उसके बाद आपको letter आपने त्यार करना है तो दो तीन letter के pattern जो है वो अच्छे तरीके से समझ लें दो letter लेके उनके pattern समझ लें कि आपने starting कैसे करनी है और उसके बाद body of letter किया है फिर end पे जो salutation जो आता है ending आपने कैसे करनी है यह हर एक के अंदर यह चीज़ें common होती है starting ending तो दिर्मियार में आपने कुछ लिखना होता है अगर आप दिर्मियार में थोड़ा सा भी लिख देते हैं तो फिर भी आपको more than 50% number जो है निकलाएंगे इस मेंसे भी तो बी एक अंदर normally जो letter मांगते हैं application मांगते हैं वो मांगते है job application normally job application बहुत ज्यादा आती है तो आप job application को तियार करें leave application को तियार करें certificate जो ही matrix जो है कि आप अदारा छोड़ने का जो certificate है character certificate का है इनको तो आप at least तियार को रो ना तो उसके बाद भी मजीद उसके अंदर आप addition करते चले जाएं यह कुछ चीजें थी A के हवाले से B के हवाले से मैंने overall जो है इसको डिसकस किया है तो I hope कि अगर आप इन चीजों को लेके चलते हैं इस तरीके से चलते हैं तो आप जल्दी जो है अपने आपको प्रिपेर कर लेंगे April के अंदर आपके paper स्टार्ट हो जाएंगे तो आपने कोशिश यह करनी है कि February के end तक जहना अपने इस preparation को wind up कर दें जो कुछ भी आपने पढ़ने पढ़ाने का काम है वो February के end तक जो है खतम हो जाए उसके बाद मार्च का जो महीना है आपका वो आप उसको रखें revision के लिए new जो है चीजें नहीं add करें जो आपने पहले पढ़ा जो आपने outline से निकाली उन्हीं को जो है आप revise करें और उसके बाद फिर आप देखें up to date paper up to date paper खोल के देखें उसके अंदर क्या पूछा गया है और जो पूछा गया है उसको समझने की कोशिश करें कि आया कि आपको ये चीजें आती भी हैं कि नहीं आती और उसके मताबिक भी फिर आप करें लेकिन पहले आप overall आपनी त्यारी करें और उसके बाद फिर आपने जो है up to date की तरफ आना है उनको देखती हुए फिर आपने एक जो काम ये करना है कि जो up to date paper है वो आपने चार से पांच paper जो हो हल करना है ऐसे ही समझ के जिस तरह के आप examination hall में बैठे हुए हैं आप अपने आपको तीन गहंटे या साड़े तीन गहंटे का जो paper है आपको अपने आपको bound करके और time constant लगा के और उस paper को आप हल करने की कोशिश करें फिर आपनी speed चेक करें आया कि आपने उस तीन साड़े तीन गहंटे के अंदर paper को complete किया है या के नहीं किया ये चीज फिर आपने उसमें चेक करनी है लेकिन आपने चार से पांच paper जो है वो जुरूर हल करके जाने है तो ये कुछ tips थे भी ये English के तो इसके बावजूद अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे भी जो है वो आप मुझे comments के through भी पूछ सकते हैं आप लोग के सहुलत के लिए मैंने एक WhatsApp गुरूप भी बनाया हुए है आप वहाँ भी आके मुझे जो है join कर सकते हैं वहाँ direct मेरे साथ communication कर सकते हैं और जो students हैं उनके साथ आप गप शब भी लगा सकते हैं exam के point of view से मेरे FB page के उपर इसी page के उपर आपको BA English के जो है वो काफी सारी videos भी मिल जाएंगी और notes जितनी भी मैं upload कर रहा हूँ BA के point of view से वो इधर ही आपको इसी page पर मिल जाएंगे मैंने notes भी upload किया हुए है इसके उपर जो कहते हैं short stories के भी है novel का भी है plays के है तो आप देखें उसको जागे modern essay के भी है poetry के भी है आप उनको download करें download करके आप उसको त्यार करें बुज़े इसके कि आप notes ही कठे करते चले जाएं ये काम नहीं आपने करना किसी एक के notes को लेके पढ़ लें किसी एक के notes को लेके पढ़ लें और उसको समझ लें और लिख लें अपने जो है वो एक मरतबा तो अच्छा हो जाएगा ये नहीं है कि हर बंदे के notes ही कठे करते जा रहे हैं कि notes ले और पांच साथ द्थे आपने लगा दी उसका फायदा नहीं है फायदा सिर्फ यह है कि एक ही के नोट्स उतार लो उसको पढ़ लो समझ लो उसको एक मरतबा लेख लो यह बेस्ट है तो इस पेज के उपर आपको नोट्स भी मिल जाएंगे और फिर आप लोग की ग्रामर को इंप्रूव करने के लिए मैंने कलग से पेज बनाया हुआ है इंगलिश ग्रामर के नाम पे तो इंगलिश ग्रामर की जितनी भी मेरी जो है वीडियो और नोट्स वो आपको वहां से मिलेंगे उस पेज पे जाके आप देखें आपको English grammar के भी काफी सारी चीज़ मिल जाएंगे जो मैंने तेज तरीन तरीके की study जो है उसके point of view से upload की हुई है जिसके अंदर मैंने आपको बताया कि 50 usage of English वो आपको वहीं से मिल जाएंगे 3-4 सफ़े हैं सिरफ उसके ओपर दो-दो लाइनों के अंदर मैंने साथ वो rule बताया है use बताया है साथ उसकी example दे दी है और फिर मैंने आप लोगों की correction के लिए एक agreement subject and verb agreement वो भी मैंने upload किया हुए है subject, verb agreement वो भी आप download करें उसको पढ़ें वो आपकी correction के लिए काफी helpful साबत होगा आप देखेंगे काफी सारे फिक्रे आपको वहीं से निकलेंगे आप उनको अच्छे तरीके से देख लें subject और verb agreement हमोमन इस में से काफी सारे फिक्रे आपके आजाते हैं करने के लिए तो वो भी आप उसको देख लें download कर लें tenses वो भी मैंने upload किये हुए sequence of tenses वो भी upload कर दिया हुए video भी मिल जाएंगे आपको tenses के point उसके उपर तो बाकी YouTube channel के अंदर जह हो आप जाके सर्च करके मेरा वहां से भी जो है channel आप देख सकते हैं वहां आपकी ये बीए की जन्म videos मैंने upload की हुई है एक playlist की सूरत में part 1 के लिए लग से हैं और part 2 के लिए लग से हैं तो वहां भी जाके आप इस तफादा असल कर सकते हैं I hope कि ये video आपको अच्छी लगी होगी ये जो time spending है आपके लिए फाइदा मन साबत हुआ होगा अगर आप समझते हैं कि इसका आपको फाइदा पहुंचा है फिर आप इसको like करेंगे अगर आप समझते हैं कि इसका फाइदा किसी दूर से को भी पहुंच सकता है तो फिर आप आगे इसको share करें और I hope कि इन्शाला ताला आपके अच्छी त्यारी हो जाएगे अगर आप मेरे इन points को follow करते हैं मिलते हैं next तब तक के लिए best of luck and Allah आपिस